दोस्तों, अगर आप भी परेशान हैं जोड़ों के दर्द से, घुटनों के दर्द से, कमर दर्द से, या फिर आपके घुटनों में आती है कटकट की आवाज़, यानी कि घुटने में ग्रीस की कमी हो गई है, तो दोस्तों मात्र इस नुस्खे का इस्तेमाल कर लेना। फिर चाहे आपके घुटने का दर्द हो या कमर का दर्द हो या फिर मांसपेशियों का दर्द हो या फिर जोड़ों का दर्द हो, दोस्तों जड़ से खत्म हो जाएगा। एक बार के प्रयोग से, यानी कि एक बार के इस्तेमाल से ही आपके कमर का दर्द, घुटने का दर्द, जोड़ों का दर्द जड़ से खत्म हो जाएगा। आपके चाहे घुटने में दर्द हो या फिर मांसपेशियों में दर्द हो, ऐंठन है या फिर सूजन है, मसल्स में दर्द है, सभी दर्दों में ये बहुत कामयाब नुस्खा है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा जादुई तेल। इस तेल को अगर आपने अपने घर पर के तैयार किया, बनाया, तो आपका जो दर्द है हंड्रेड परसेंट जाएगा। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना। तो दोस्तों सबसे पहले नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना होगा प्याज। तो यहाँ पे मैंने एक प्याज ले लिया है मीडियम साइज का, और इस प्याज का आपको छिलका नहीं निकालना है। अब इसके बाद में हम दूसरी सामग्री लेंगे, ये है दोस्तों लहसुन। लहसुन की कलियां हमें करीबन आठ से दस लेनी है और इसका भी छिलका हमें नहीं निकालना है, क्योंकि दोस्तों आपने सुना होगा छिलके में भी बहुत महत्वपूर्ण पोषक तत्व होते हैं। छिलके में चाहे वो प्याज का हो या फिर लहसुन का हो या आलू को, आलू का हो, किसी का भी हो, सभी के छिलके में महत्वपूर्ण पोषक तत्व होते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैंने लहसुन कलियाँ ले ली हैं, इनको भी मैंने कट कर दिया है। अब इसके बाद में आपको लेना है धनिया, यानी कि यहाँ पे मैंने लिया है हरा धनिया। तो एक मुट्ठी आप हरा धनिया ले लीजिए और इसको आप बस पानी से धो लेना पहले से ही और सुखा लेना। ठीक है, अब इसके बाद में आपको क्या करना है, इसको भी आपको कट कर लेना है। इसकी डंडी वगैरह कुछ नहीं निकालनी है, बस आप इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लें। अब ये सारी सामग्री हमें किसमें डालना है, हमें डालना है मिक्सी के जार में। तो चलिए इसे हम मिक्सी के जार में डालते हैं। दोस्तों ये जो मैं तेल आपको बताने जा रही हूँ, इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम, आयरन, विटामिन, पोटेशियम भरपूर मात्रा में आपको मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने जार में डाल दिया है चॉप किया हुआ धनिया और लहसुन, और मैंने ये डाल दिया है प्याज। अब आप सभी लोग जानते हैं जो ये लहसुन और जो ये धनिया और ये प्याज है, ये दर्द को, सूजन को, ऐंठन को ऐसे ख़त्म करता है जैसे कभी था ही नहीं, और ये हंड्रेड परसेंट फ़ायदा करता है। अब इसके बाद में आपको चाहिए ऑयल, यानी कि तेल। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ सरसों का तेल, यानी कि मस्टर्ड ऑयल। तो मैंने यहाँ पे एक सीसी तेल लिया है, यानी कि एक कटोरी तेल लिया है। तो मैं आधा कटोरी इसमें डाल दूंगी ताकि इसका पेस्ट बन सके, क्योंकि इसमें हमें पानी का यूज बिल्कुल नहीं करना है।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका एक बारीक पेस्ट बनकर के तैयार हो गया है। अब ये सारी सामग्री हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक छोटी कढ़ाई, तो आप कोई सा भी बर्तन ले लीजिए और उसमें इस पेस्ट को डाल दीजिए। अब इसके बाद में आपको डालना है नारियल का तेल यानी कि कोकोनट ऑयल। जो ये नारियल का तेल होता है दोस्तों, दर्दों को ख़त्म करने में, कैल्शियम को कमी, जो कैल्शियम की कमी हो जाती है हड्डियों में, कैल्शियम की कमी को पूरा करने में ये बहुत तेज़ी से मदद करता है। और हमारी एक एक हड्डियों में क्या करेगा ये, क्या करेगा, ग्रीस को पूरा करेगा, यानी कि घुटने का हो या फिर जोड़ों का हो या जॉइंट हो, आपके सारी ग्रीस को पूरा करेगा। अब इसके बाद में आपने देखा यहाँ पे मैंने करीबन तीन से चार चम्मच डाल दिया नारियल का तेल, और ये जो आधी कटोरी सीसी में मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल बचा था, ये भी मैंने डाल दिया है। अगर आपके पास में कोकोनट ऑयल नहीं है तो आप इसकी जगह पर तिल का तेल और एरंडी का तेल इस तरीके से भी आप इसमें डाल सकते हो, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने एक सीसी पूरी भर करके इसमें डाल दिया है, यानी कि मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल, और मैंने तीन से चार चम्मच इसमें नारियल का तेल डाला है। आप सभी लोग जानते हैं जो ये कोकोनट ऑयल होता है और मस्टर्ड ऑयल होता है, ये दर्दों को ख़त्म करने में तेज़ी से मदद करता है। अब यहाँ पे सारी सामग्री डालने के बाद में मैं यहाँ पे इंडक्शन पर इसको बना रही हूँ, आप गैस पर भी बना सकते हैं। सबसे बिल्कुल धीमा आंच करके, यानी कि धीमी आंच कर लें और धीमी आंच पर इसे आप बनाइए, ताकि जब ये धीरे धीरे पकेगा तो इसका सारा पोषक तत्व जो इसमें लहसुन यूज किया है, अदरक यानी कि प्याज यूज किया है और धनिया यूज किया है, तो उसका सारा अर्क हमें इस तेल में मिल सके। दोस्तों इस्तेमाल करके आप ज़रूर देखना। जैसे कि सर्दियों का मौसम चल रहा है, बहुत से लोगों को ठंड की वजह से भी दर्द होने लगता है, घुटने में, कमर में, थोड़ा सा चलते ही उनको प्रॉब्लम होने लगती है, थोड़ी सी सीढ़ियाँ चढ़ते हैं थकान सी होने लगती है। आप इसका इस्तेमाल करना, आपका एक एक दर्द बिल्कुल रामबाण की तरीके से क्या करेगा, ये काम करेगा आपके दर्दों में। तो आप इसको चलाते जाइए, यानी कि बीच में चलाइए ताकि इसको ये तली में ना बैठ पाए। और इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, आपको ऐसा नहीं करना है कि आप इसको काला करें, नहीं, आप इसको हल्का सा यानी कि हल्का सा गुलाबी हो जाए, आप तुरंत इसका गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने करीबन छः मिनट तक इसको पका लिया है धीमी आंच पर, और अब आप इसका कलर भी देख सकते हैं, बिल्कुल ग्रीन कलर में तैयार हो चुका है। अब हमें क्या करना है, तेल को ठंडा होने के बाद में इसको हमें छान लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ठंडा हो चुका है, और अब मैं यहाँ पे छानने के लिए एक कपड़ा ले रही हूँ। कपड़ा में आप छानिए ताकि इसका एक भी कण यानी कि तेल में ना जाए। दोस्तों इस तेल को आप ट्राई करना। दोस्तों ये जो नुस्खा है आपकी हड्डियाँ, यानी कि आपने देखा होगा तीस के बाद में हड्डियों में कैल्शियम की कमी होने लगती है, दर्द स्टार्ट हो जाते हैं, कहीं ज्वाइंट में, कहीं जोड़ों में, कहीं हाथ में, कहीं पैर में, कहीं घुटने में, कहीं कमर में, कहीं पर भी, यानी कि किसी किसी को तो मांसपेशियों में दर्द होने लगता है।
आप दोस्तों इसका ट्राई करना और आप अपने सभी दर्दों को जड़ से ख़त्म करना, आपको एक बार में ही आराम मिलेगा। आप देखना, यानी कि कहने का मतलब है एक बार इसको लगाएंगे तो आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने तेल को अच्छे से छान लिया है, इसको दबा दबा करके अच्छे से छानना ताकि सारा तेल बाहर निकल आए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये सारा तेल बनकर के तैयार हो गया है। अब मैं यहाँ पे एक बात और बताना चाहूँगी, ये दर्द के लिए भी अच्छा है तेल और ये हमारे बालों के लिए भी अच्छा है। अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं या आपके बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, झड़ रहे हैं, तो उसमें भी ये तेल को आप यूज यानी कि इस्तेमाल कर सकते हो। ये बालों के लिए भी अच्छा है और दर्दों के लिए भी अच्छा है। तो यहाँ पे तेल को तैयार करके आप क्या करें, एक किसी जार में भर करके रख लीजिए। ये देखिए, ये आपका यानी कि एक बार की मेहनत है और फिर आराम ही आराम है। तो दोस्तों इस तरीके से आप ये घर में होममेड तेल, ये आयुर्वेदिक तेल तैयार करिए और आप अपने दर्दों को बाय बाय बोलिए। ये देखिए यहाँ पे जो तेल तैयार हुआ है ये बिल्कुल ग्रीन तेल तैयार हुआ है, यानी कि हरा तेल तैयार हुआ है। मेरा कैमरा सही से कैप्चर नहीं कर रहा है, मैं यहाँ पे चम्मच में दिखा रही हूँ, आप देखिए, ये देखिए हरा हरा कलर, हरे कलर में तेल तैयार हुआ है। दोस्तों ये धनिया, ये जो लहसुन, ये जो प्याज है, ये दर्द को, सूजन को जड़ से ख़त्म करता है। साथ ही साथ हमारे नसों में ब्लड का संचार तेज करता है, क्योंकि हमारे जो दर्द स्टार्ट हो जाता है ये क्यों होता है कि नसों में कहीं ना कहीं ब्लॉकेज आना स्टार्ट हो जाता है। इसकी वजह से जब खून का संचार अच्छा नहीं होगा, खून का बहाव अच्छा नहीं होगा, तो हमारे दर्द स्टार्ट हो जाता है। इस तेल को आप चाहे एड़ी में दर्द हो, घुटने में दर्द हो, हाथ की कलाई में दर्द हो, पैर के मुरुआ में दर्द हो, कहीं पर भी दर्द हो, आपकी फुल बॉडी में कहीं पर भी दर्द है, आप इस तेल का इस्तेमाल करिए। मैं यहाँ तक बोलूँगी, अगर आपके सिर में दर्द है तो आप इसको बालों में लगाइए, यानी कि सिर में लगा करके और अच्छे से ठोक करके मसाज कर दीजिए। आप देखना आपके सिर दर्द भी चला जाएगा इसी तेल से। बहुत अच्छा तेल है, इसका इस्तेमाल आप जरूर करना। आपको क्या करना है, इस तेल को लेना है और ले करके आप इसे अपने घुटने में, जोड़ों में, जहाँ कहीं भी दर्द है शरीर में, उस जगह लेकर के मसाज कर दीजिए। मसाज आपको लगातार 10 मिनट तक करना है और उसके बाद में इसको रात भर के लिए छोड़ दीजिए। ये मालिश आप रात में करें, रात में सोने से पहले जब करेंगे तो इससे आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। और जब आप मसाज करेंगे 10 मिनट, तो ये जो तेल आप लगाएंगे ना, ये आपकी स्किन में समा जाएगा, यानी कि आपकी जो त्वचा है सो कर लेगी, जिससे कि आपके कपड़े भी खराब नहीं होंगे। और रात में जब आप इसको लगाएंगे तो आपको ठंडी हवा नहीं लगेगी, जिससे कि आपको जल्दी से जल्दी फायदा मिलेगा। तो इस तरीके से आपको लगातार 15 से 20 दिन तक इस तेल का इस्तेमाल करना है और आप अपने दर्दों को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आप इस तरीके से कटोरी में तेल निकालिए और निकाल करके आप डायरेक्ट लगाइए। आपको कुछ गुनगुना वगैरह कुछ नहीं करना है, आप ऐसे ही लीजिए तेल को और डायरेक्ट इसको लगा लीजिए। आप देख सकते हैं ये हरा हरा तेल तैयार हुआ है, यानी कि गुड़ों की खान है तैयार हो गई है इस, इस तेल में। तो इस तरीके से आप इस तेल का इस्तेमाल करें। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं साथ नमस्कार।